हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना आपका स्वागत करती हूँ और मैं बोल रही हूँ ANJANA'S LIFESTYLE से। फ्रेंड्स, हमारे पौधे एक ही पौधे में देखिए कुछ हमारे सरसों पक भी गए हैं और इसमें से नए नए ब्रांचेज जो निकले हैं उनमें अभी फूल भी आ रहे हैं। और देखिए एक ही ब्रांच से, देखिए यहाँ एक ही ब्रांच से कुछ पके हुए भी हैं और देखिए यहाँ सारे पक गए हैं और कुछ में अभी जो न्यू ब्रांचेज निकले हैं उसमें अभी हरे भी हैं, जो छोटे छोटे से उसमें देखिए यहाँ फलियाँ लगी हुई हैं। तो मैं बहुत दिनों के बाद आई हूँ, लगभग ग्यारह बारह दिनों के बाद मैं घर लौटी हूँ। तो देखती हूँ जो हमारे गार्डन का दिखाते हैं आप सबों को, जो क्या हाल हमारे गार्डन का है। तो मैं अपने दूध वाले को बोल के गई थी, जो वो राय जी को, जो हमारे गार्डन में थोड़ा सा एक दो दिन बीच करके पानी दे देने के लिए, जो किसी तरह बच जाए। हम गार्डनर को क्या होता है, जो हम कहीं जाते हैं तो पूरा मन हमारे गार्डन में ही लगा रहता है, जो हमारे प्लांट सब सूख जाएंगे। और यहाँ देखिए ये बैगन में वायरस का अटैक हो गया है और बहुत सारे साग भी निकले हुए हैं। और इसमें देखिए टमाटर में अभी फूल आ रहे हैं, इसमें भी लगता है जैसे कुछ मरोड़िया रोग जैसा पकड़ लिया है। फूल तो आ रहे हैं पर फल नहीं लगे हुए हैं कहीं। और ये बथुआ में देखिए बीज आ गया है। और हमारे शिमला मिर्च, छोटे से शिमला मिर्च में एक शिमला मिर्च लगा हुआ है। और इसमें देखिए बीच में जाके बहुत ही नीचे पका हुआ है टमाटर। हमारे अभी गार्डन में बहुत सारे टमाटर पक गए हैं, क्योंकि दस दिन हो गए थे तो दस दिन में बहुत सारे टमाटर पके हुए हैं। देखिए सारे पर धूल जम गए हैं। इस बार मेरे गार्डन का फ्रेंड्स ठीक स्थिति है, क्योंकि किसी किसी पॉट्स के मिट्टी तो सूख गए हैं पर प्लांट्स अभी अच्छे हैं। एक से दो दिन बीच करके वो पानी दे देते थे, पर छोटे वाले गमले जो हैं उनमें पानी जल्दी सूख जाता है, उसे रोज़ चाहिए पानी। और ग्रो बैग में तो दो दिन बीच करके भी दे तब भी कोई बात नहीं है, ग्रो बैग में पानी जल्दी नहीं सूखता है।
और ये हमारे देखिए ऊपर से ग्रीन, डार्क ग्रीन वाले ये टमाटर, ऐसे चौड़े चौड़े वाले हैं टमाटर। और सिंगरी हमारे, सिंगरी देखिए मोटे मोटे हो गए हैं, क्योंकि सिंगरी तो एक से दो दिनों में हार्वेस्ट करने लायक हो जाते हैं और हो गए दस दिन तो दस दिन में बहुत सारे सिंगरी मोटे मोटे हो गए हैं। इस बार Hamare garden में थोड़े से कम बर्बादी हुए हैं, क्योंकि मिल गया पानी उसे तो किसी तरह हमारे प्लांट्स जीवित रह गए। और ये हमारे कुंदरू कुंदरू को अब सहारे की ज़रूरत है। और ये धनिया हमारे पेड़ वाले धनिया, इस बार एक धनिया का पौधा हो गया जो देखिए इतने लंबे हो गए हैं हमारे धनिया। और सेम भी बहुत सारे फले हुए हैं। देखिए कितने सारे सेम हैं, ऊपर से भी दिखाई दे, ऊपर बहुत सारे बड़े बड़े सेम हो गए हैं। और इस सिंगरी में देखिए कितने सारे सिंगरी निकले हुए हैं। दो तीन पौधे हमारे सिंगरी जो अगर हम लगा लें तो हमारे एक, दो तीन, चार आदमी के लिए बहुत सारे सिंगरी हो जाते हैं। और ये बैगन में लगता है जैसे कुछ पकड़ लिया। देखिए यहाँ चींटी लगा हुआ है, जो कि बैगन हमारे थोड़े से स्प्रे की ज़रूरत है Hamare garden में। अब सीज़न चेंज हो रहे हैं तो कुछ ब्लैक एफिड्स का भी अटैक होता है और गर्मी में थोड़े से चींटी भी परेशान करती है। और हमारे मटर देखिए झब्बों में निकले हुए हैं मटर। ये शिमला मिर्च अब छोटे छोटे से शिमला मिर्च इसमें भी निकल रहा है। ये हमारे बकला, एक ही पौधा हमारे garden में बकला एक इसी तरह बीज मिट्टी में चला गया था तो बकला निकल गया है। मैं इसका बीज डाली नहीं थी।
बहुत सारे ऐसे पौधे हैं जो अब हम हटाएँगे, क्योंकि मटर जो हम हार्वेस्ट कर लेंगे उसके बाद हटा देंगे, क्योंकि अब हमें भिंडी लगाने हैं। गर्मी वाले सब्ज़ी हम नहीं लगाए थे, जो हमें रहने नहीं है तो छोटे जो बेबी प्लांट निकलते हैं अगर उसमें पानी नहीं पड़ता है तो सारे सूख जाते हैं। देखिए हम मिर्च लगा के गए थे, जो हमारा मिर्च सूख गया और इसमें का दो बचा हुआ है और वो सूख गया। इधर ये देखिए ये हमारे मेथी थे और इसमें बथुआ, ये भी हमारे सूख गए। और इसमें था हमारा, और इधर हमारे, और ये देखिए दूभी दुर्वा जो होते हैं वो कितने बड़े बड़े पत्ते वाले दुर्वा हो गए हैं। जो भी खाद Hamare garden में, जो भी हमारे पॉट्स के खाद हैं उसको सारे न्यूट्रिएंट्स लेके दुर्वा बड़ा बड़ा सा हो गया है। तो बर्बादी तो बहुत सारे नहीं हुए हैं, मिला जुला के कह सकते हैं जो इस बार का हमारा गार्डन बहुत ही अच्छा रहा। चलिए किसी तरह Hamare garden bach gaye, नहीं तो जब भी हम गार्डन छोड़ के जाते थे, कहीं हम दो चार दिनों के लिए भी जाते थे, तो जब भी मैं आती थी तो थोड़े से देख के शॉक्ड हो जाती थी, सारे मेहनत हमारे बर्बाद हो जाते थे। लेकिन इस बार हमारा गार्डन थोड़े से ये हुए, बर्बादी हुई है, पर उतने सारे बर्बाद नहीं हुए हैं। और इसमें देखिए ये लौकी लगा के गए थे, तो यहाँ ये लौकी, तीन लौकी हम क्यारी नुमा वाले में लौकी लगाए थे, जो कि तीन लौकी हमारे निकल गए हैं। यहाँ मूली के बीज देखिए फ्रेंड्स से निकल गए, देखने से बिल्कुल सिंगरी की तरह ये हमारे मूली के बीज लगते हैं। फ्रेंड्स अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और एक छोटा सा कमेंट्स कर दीजिए। आपका एक कमेंट्स हमारा हौसला बढ़ाता है। फ्रेंड्स हमारे पालक देखिए, इसमें भी हम घिया लगा दिए थे, जो कि अब हमारा घिया निकल गया है। इस बार हमारे पालक के पत्ते बहुत ही बड़े बड़े हुए हैं। और यहाँ हमारा करेला का है ये पौधा, दो करेले थे इसमें, तो एक सूख गए और एक बचे हुए हैं। और ये पालक देखिए सारे में बीज निकल गए। तो अब मैं कल से अपनी गार्डनिंग की शुरुआत करूँगी और सारे जो भी हमारे हटाने लायक है सारे को हटा दूँगी।
और यहाँ हमारे परवल देखिए, बिल्कुल इसका ग्रोथ रुका हुआ है।
और ये बिन लगाए हुए हमारे टमाटर है, जो कि आप देख रहे हैं बहुत सारे फले हुए हैं टमाटर। कभी कभी क्या होता है, जो हम किसी चीज़ को नहीं लगाते हैं, वो कहते हैं ना हम लोगों के यहाँ अनेरुआ अनेरुआ वाले जो बीज हो जाते हैं तो वो ज़्यादा फल देते हैं, इसलिए मैं इसको नहीं हटाई थी। और ये सारे देखिए पालक बीज वाले हो गए, तो ये सारे को हटा देंगे। अब हम फिर से कल से अपनी गार्डनिंग शुरू करेंगे। और ये देखिए इसमें हमारे कोहरे में फल आने लगे हैं। और सारे टमाटर में किसी तरह जंगल नुमा अभी हमारे पॉट सब हो गए हैं, क्योंकि बहुत सारे साग वगैरह निकल गए हैं। तो पत्ते वगैरह काट के हटा के अब फिर से थोड़े से मेहनत करना होगा, क्योंकि दस दिनों में तो कुछ भी हम इसमें से हटाए नहीं हैं। और जो जन्मे हैं वही जन्म गए हैं। और इसमें देखिए कहीं करेला भी एक निकल गया है। तो फ्रेंड्स यही है हमारा गार्डन। Thank you, फिर मिलूँगी अगले वीडियो में।